श्रीमद हूम रेमेडीज में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि बिच्छियां और महिलाओं के गर्वासे के बीच क्या खास सम्मन्द है औरतें जो अपनी अउटे के बगल में जो उंगली है उसमें जो पेंते हैं उसे बिच्छिया के रहे हैं भारत एक बहुत होने इसका वड़े हमारे सास्त्रों में मौझूब है हमारे खाने से लेकर हम क्या पहनते हैं इसका भी हमारे मनमस्तिस्क और स्वास्त पर गहरा परभाव होता है कुछ ऐसा कहना है हिंदू सास्त्रों पर अब हिंदू महिलाओं को ही देख लीजिए जो सुरस रिंगार करन जाने वाली बिच्छिया तक हर एक वस्तू का अपना ही महतु है परमपराओं के दिश्टी से तो इनके महतुरोचक ही लेकिन इसके अलावा भी अप्रतिक आभूशन और सिंगार समगरी कुछ ना कुछ कहती जरूर है कुछ नहीं वस्तू की जानकरी प्राप्त करने के लि द्वारा बिच्छिया पहनने की रिवाज से है कई लोग इसे सिर्फ शादी का प्रतीक चन और प्रंपरा मानते हैं लेकिन इसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण है जिसके बारे में कमी लोग को पता है और वह है इस बिच्छिया का गर्भार्से से जुड़ा संबन है सास्त्रों में लिखा है कि दोनों पैरों में चांदी की विच्छिया पहनने से महिलाओं को आने वाली मासिक चक्र नीमित हो जाती है इससे महिलाओं को गर्वधार्ण करने में आसानी होती है चांदी विद्यूत की तरह सहाख मानी जाती है धरती से प्राप्त होने वाले दुरुविय उर्जा को या अपने अंदर खीच पूरे शरी तक पहुचाती है जिससे महिलाएं तरु ताजा महसूस करती है इसी तरह साइंस ने बताया है कि पैर के अंगोटी के तरफ से दूसरे उंगले में एक विसेस नस होती है जो गर्वासे से जुड़ी होती है वो गर बिद्वाब से रख्थचाप को संदुलित कर इसे सवस्थ रखती हूं कि भीच्या के दबाब से रख्थचां नयमित और नियंदतृ त बशल को इसका दूसरा फाइदा यह हैं कि बिच्च्या महिलां के प्रजन अंग को भी स्वस्थ रखने मुदद चाती है जिससे उनक चैनल के स्वागत है आप हमारे चैनल के सुब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवादि